अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हैं तो नीचे दिये रैड बटन पे क्लिक करें और सब्सक्राइब करें आप अपने सजेक्शन्स बेजने के लिए हमें यूट्यूब या फेस्बुक पर कमेंट भी कर सकते हैं आज हम आपको कावल, नेक, टॉक बताने जा रहे हैं इसके लिए पहले आप साइज लेने सोल्डर, चैस्ट, कमर, हिप और लंबाई नापने हमने सोल्डर 14 इंच, चैस्ट 34 इंच, कमर 30 इंच, हिप 38 इंच और लंबाई 34 इंच लिए हम पेपर में ड्राप्त लगाएंगे य यह लंबाई है और यह चोड़ाई है इस साइड हम गला लगाएंगे और इस साइड हम आरद आप लगाएंगे, और यह नीचे की साइड है पहले हम सोल्डर लेंगे सोल्डर 14 का हाफ करेंगे जो हुआ 7 ग ये सेंटर है यहां घला लगाएंगे जला हम 2.5 लगाएंगे यहां नीचे से 1.5 रखेंगे यहां भी एक मार्ख कर देंगे ये चैस्ट का चोथा भाग है चैस्ट हमने 34 इन्च ली है 34 इंच का चौथा भाग हुआ 8.5 इंच 8.5 इंच पे हमने एक मार कर लेंगे यहां सोल्डर से नीचे की साइड आर्म बोल का मार करेंगे आर्म बोल हम सोल्डर से 1.5 इंच कम लेंगे जो हुआ 6.5 इंच जहां यह आर्मोल का मार का लगाया है इसी के सामने हम इस चेस्ट की चोड़ाई का मार करेंगे 1 इंच मार जन के लेंगे यहां उपर से कमर का मार करेंगे कमर का मार का मार का 14 इंच पे करेंगे और यहां हिप का मार करेंगे हिप का मार का मार का तुन्टी इंच पर करेंगे यहां से हम कमर की चोडाई करेंगे यानि कमर का चौथा भाग लेंगे कमर हमने 30 इंच लिए 30 इंच का चौथा भाग हुआ 7.5 इंच 7.5 इंच पर एक मार्ग कर लेंगे यहां हिप के सामने यहां पर हिप का चौथा भाग करेंगे यहां हमने 38 इ यहां से जो बले किया है, यहां से वाने अधातें नीचे एक मार्ग करेंगे अब हम इन सब को जोड़ेंगे यहां आर्मोल की साइड से हम 5.5 इंच मार करेंगे यहां से हम 4 नेशान लगाएंगे यह गले की साइड छोड़ देंगे, कितना यह मारा गला है उतना छोड़के यह नीचे हमने फोर निशान लगाएंगे इसमें सांसे और यह गले की साइड दग हमें लाइन मार लेगें इसमें जोड़ देंगे पहले हम यह गला कट करेंगे अब यहां से हम यह सोल्डर की सेफ कट करेंगे और यहां नीचे से जो मार्जन है यहां से कट करेंगे अब हम यह आरभूल कट करेंगे अब हम इस लाइम को भी कट करेंगे यहां पर टू पॉइंट कुछ छोड़के यहां से पूरा लाइम कट करेंगे अब हम इसको एक दूसरे पेपर पर रखेंगे जो हमने यह लाइम कट किया है इसको हमने फैला लिया है इस तरह से अब जहां पर हमारा यह गले का मार्क आया है यहां से हमें पॉइंट एक मार्क कर लेंगे और यहां से पूरा एक लाइम कर देंगे इस पॉरण करेंगे और एक मार्क हम यहां करें यहां से सीधा आगया है और यहां से भी है सीधा आगया है अब हम इस हिससाम को इस से जोड़ेंगे इह हमारा सोल्डर है एह आग मोल है आमने को का कि अटने इस कपड़े में हम कlleओ पनांगे याग़ेक्ट की कपड़ा है कि यह कपड़े कि यह लंबाई है कि यह कप्ड़े की चोड़ाई है इसुआ है कि इसको और ओल फॉल्ड करने के बादémon fent फोलद किया है यह में पेपर कट किया है यह आगे का भाग है इसको हम इस तरह रखिए कि यह आओंगल है यह उल्डर है इस पेपर को रखे पेपर हमारा छोटा है इसलिए हम पेपर को रखे और टॉप की लंबाई इसको इस तरह बरावर रख लेंगे यहां नीचे से इसको सीधा मार करेंगे और पेपर के किनारे से मार कर लेंगे इसके इस तरह से हमने इसके मार कर लिया है अब हम इसको पेपर को हटा देंगे और हमने जहां यह मार किया है वही से हम इसको कट कर देंगे यह पेपर का बाद हमने पहले कट किया था जिसमें हमने यह कट लगाया है इसको हमने टेप से चिपका लिया है अब हम इसी को रखे पीछे का भाद कट करेंगे यह आर्मूल है यह सोलडल है यह पीछे का गला है यहां से टेप को रखेंगे और टॉप की लंबाई हम थर्टी फोर लेंगे यह गले की साइड बंद साइड है और हम यहां से पेपर की किनारे से माग कर लेंगे अब इसको कट करेंगे लंबाई आप अपने साब से रख सकते हैं छोटा या बड़ा अब हम इसको सिलाई करेंगे यह जो हमने फोल्ड किया था भाग इसको हम इस सोल्डर के साथ और यह आर्मोल के साथ अटेज कर देंगे इसी तरह हम दूसरे साथ का भी यह आर्मोल और शोल्डर स्लाई करेंगे इसके बाद हम इस सोल्डर को स्टल्डर के इसके बाद हम इसके बाद हम इसके बाद हम इसे लादे ए wraps रस्ट करेंगेप इसलाईम भी यह तर साथ करेंगे इसलाईन को कि यह पर नाज भोल और के इसके ऊपर नाजलियों कि इसी तरह हम दूसरे साइड का सोल्डर और आर्म होल के ऊपर दाप सिलाई लगा लेंगे यह इस तरह सिलाई हो गया है अब हम पीछे के भाब का गला सिलाई करेंगे अब हम ये पीछे के बाग का आग मोल शोल्डर और ये गला सिलाई करेंगे हमने आगे के बाग के तरह इसमें भी ये कपड़ा लगा लिया है अब कपड़े को हम सीधा कर देंगे अब कर देंगे बाद ये सिलाई अंदर चली जाएगी कपड़े को सीधा करने के बाद ये सिलाई के किनारे से हम एक और इसके दाब सिलाई लगा लेंगे अब हम इसमें ये आगे का भाग का और पीछे के भाग का सोल्डर जोड़ेंगे इसमें हम आगे का भाग थोड़ा बड़ा हो गया है क्योंकि ये इस तरह से खिच गया है तो हम इसमें चूटा-चूटा पिलेट डालेंगे अब हम ये साइड की शिलाई करेंगे दोनों भाग को इस तरह से आर्लमोल से शिलाई करके नीचे तक ले जाएंगे यहां हम डिवल शिलाई लगाएंगे एक शिलाई पोर लगा लेंगे हम इसी तरह भाग कि अर्मोल के स सिलाई लगाएंगे और यह दोनों साइड इस तरह से पकड़के नीचे तक सिलाई करेंगे अब हम यहां दीचे की साइड फोल्ड करेंगे इसको छोटा फोल्ड करेंगे कावल नेप टॉप सिल्के तयार हो गया है अगर आप इसी तरह और वीडियो देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें